Hi everyone, welcome to Suja's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ झटपट बनने वाली और बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी। ये है Andhra style drumstick fry यानी Drumstick sabzi. इस सब्जी को देखकर कोई भी कह सकते हैं हमने बहुत ही कम समय में इजीली बनाया। इसे बनाने के लिए आपको पहले से कोई भी तैयारी करनी नहीं होगी, झटपट इसे आप बना सकते हैं। तो चलिए इस Drumstick sabzi बनाना शुरू करते हैं। तो इस Drumstick sabzi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दो ड्रमस्टिक। इससे पहले हम इस तरह बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके रख देना है। अब तीन टेबलस्पून जितना तेल गरम के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। जब यह तेल गरम हो जाएगा इसमें डालेंगे एक टीस्पून जितना राई और आधा टीस्पून जितना जीरा डालेंगे। जब ये चटकने लगेगी इसमें डालेंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। इसे हल्का सा भून लेते हैं, मतलब ये इसका जो कच्चापन निकल जाए तब तक भून लेना है। और थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी डालेंगे। फिर इसके साथ ही डालेंगे एक बड़े साइज की प्याज को बारीक कट करके डालना है। इसे भी भून लेते हैं एक दो मिनट के लिए। बस इसका हल्का सा कलर चेंज होना चाहिए। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून हींग और एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। फिर से एक मिनट के लिए भून लेते हैं तो इसका जो स्वाद बहुत अच्छी बनेगी। अभी इसके बाद हम डालने वाले हैं टमाटर। एक medium साइज के टमाटर लिया है, इसे भी बारीक कट करके डालना है। फिर इसके साथ ही डालेंगे आधा टीस्पून नमक। नमक डालने से क्या होता है ना, ये जो टमाटर है जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। इसे भी डाल के अच्छे से भून लेते हैं। ये देखिए अभी टमाटर सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर और आधा टीस्पून जीरा पाउडर डालेंगे। फिर इसके साथ ही डालेंगे एक टीस्पून Sambar masala, नहीं तो आप कोई भी Sabji masala भी डाल सकते हैं। ये सारे ड्राई ingredients को डालने के बाद एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है तो इसका सब्जी का टेस्ट बहुत बढ़िया बनेगी। अभी ये अच्छे से भून चुकी है तो इसमें डालेंगे ये जो कटा हुआ ड्रमस्टिक, इसे भी डाल के एक दो मिनट के लिए भून लेना है। अब इसमें डालेंगे आधा टीस्पून जितना गुड़ और दो टेबलस्पून जितना इमली का रस डालेंगे। मैंने इमली को भिगो के रखी हुई थी, इसे स्क्वीज़ करके डाल देती हूँ।
इमली का रस और गुड़ का कॉम्बिनेशन से इसका सब्ज़ी का टेस्ट बहुत निखर के आएगा। अब इसमें डालेंगे एक गिलास पानी और इसके साथ ही डालेंगे आधा टीस्पून नमक। हमने नमक पहले भी डाल चुकी है तो देखकर डालना है। फिर अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के चार से पाँच मिनट तक पकने देंगे। नहीं तो जब तक ये Drumstick अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक पकाना है। और बीच-बीच में एक दो बार ढक्कन खोल के अच्छे से मिक्स करके फिर पकने दीजिएगा। और मैं इस सब्ज़ी में थोड़ा सा ट्विस्ट किया, मतलब मैं डाल रही हूँ Kanda lasoon masala एक tsp. इसके अलावा आप आधा tsp garam masala डाल सकते हैं। सब्ज़ी का टेस्ट अच्छी ही बनेगी। फिर अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर इसे ढक के और दो मिनट तक पकने देंगे। ये देखिए Drumstick अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, अच्छी तरह पक चुकी है। और ये देखिए एकदम ये थिकनेस भी आ गई है मसाले में। अगर ये Drumstick ठीक से सॉफ्ट नहीं हुआ तो और आधा ग्लास पानी डाल के फिर पकने दीजिएगा। अभी अच्छे से पक चुकी है तो गैस फ्लेम को बंद करेंगे। इसमें डालेंगे फाइनली हम ग्रेट किया हुआ फ्रेश नारियल और कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। फिर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारी Drumstick sabzi Andhra style बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। इसे आप रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत बढ़िया बनती है ये रेसिपी, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मुझे कमेंट में बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरा ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा और पहली बार मेरा चैनल देख रहे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। फिर मिलेंगे और एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।